Hello children, I am Sushma Atrapati and today I am going to teach you EVS Standard 2, Lesson No. 4, Animals and Their Uses. तो बच्चो इसे हम हिंदी में भी समझेंगे और इंग्लिश में इसकी रीडिंग भी देखेंगे. तो चलो स्टार्ट करते हैं आज का लेसन. There are many animals seen around us. हमारे आजू बाजू में, हमारे सराउंड में बहुत सारे animals दिखाई देते हैं. Which of the following have you seen in your neighborhood? तो बच्चो कुछ animals नीचे दिये गया हैं, उनमें से आपने कौन-कौन से जानवरों को देखा है, उसे टिक करना है आपको. टिक those you have seen, जिन्हें आपने देखाए, उन्हें टिक करना है. तो नाम देख लेते हैं, काउ, लिजार, क्रो, बटरफ्लाइ, फिश, डॉग, हॉर्स. इनमें से जिसे भी आपने देखाए, उसे आप टिक करेंगे. आइसे आइसे आइसली जो हमारे लिए उसफूल हो, उपयोगी हो, उन्हें हम कहते हैं, दोमेस्टिक आइसली में का मतलब क्या होता है? ऐसे आइसली जो हमारे लिए उसफूल हो. वी लुक आफ्टर देम एंड प्रोवाइड देम फूज, वाटर, शेल्टर, एंड केयर. हम ऐसे आनिमल्स को खाना प्रोवाइड करते हैं, पानी देते हैं, उनकी लिए घर बनाते हैं और उनकी देख भाल करते हैं. Animals that live in the forest are called wild animals. ऐसे आनिमल्स जो जंगल में रहते हैं, उन्हें कहते हैं wild animals यानि की जंगली जानवर. We can see some of them at the zoo. अगर हमें ऐसे आनिमल्स देखने हैं, तो हम जू में जाके देख सकते हैं. The elephant, giraffe, lion, tiger, zebra, rhinoceros and the gorilla are some of the big animals. तो यहाँ पर बच्चो कुछ आनिमल्स के नाम बताए गए हैं, elephant, giraffe, lion, tiger, zebra, rhinoceros, gorilla, ये जो आनिमल्स हैं, ये बड़े आनिमल्स हैं, big animals हैं. The fox, wolf, jackal, monkey, deer, mongoose and the squirrel are some of the small animals. तो बच्चो यहाँ पर कुछ small animals के नेम बताए गए हैं, वो देखेंगे हम, fox, wolf, jackal, monkey, deer, mongoose and squirrel. Some animals live in and near the water. The fish, crab, turtle and the whale live in water. The turtle and crab do come out on land sometimes. तो बच्चो यहाँ पर क्या बताए गया हैं कि कुछ animals ऐसे होते हैं जो पानी में और पानी के आसपास रहते हैं. मच्चली, केकड़ा, कच्चुआ, वेल यह ऐसे animal हैं जो पानी के अंदर रहते हैं. कच्चुआ और केकड़ा जो है, वो कभी-कभी जमेन पर भी आ जाता है. दे क्रोकोडाइल, फ्रॉग और हिप्पोपोटेमस लिव बोथ इन वाटर और अन लैंड. मगरमच्च, मेंधक, हिप्पोटेमस यह दोनो जगर रहते हैं. पानी में भी रहते हैं और जमेन पर भी रहते हैं. बट ओनली दो फ्रॉग केन ब्रीध बोथ इन वाटर और अन लैंड. इन में से फ्रॉग ऐसा जानवर है, जो पानी में और जमेन पर दोनों जगर सांस ले सकता है. ब्रीध मतलब सांस लेना. ठीक है? आगे बढ़ते हैं. दे एलिफेंट, डियर, जेब्रा एंड जिराफ आर प्लांट इटिंग अनिमल्स. लायन, टाइगर्स, लेपर्ड एंड क्रोकोडाइल्स हंड एंड एड फ्लेश ओफ अदर अनिमल्स. दे आर फ्लेश इटिंग अनिमल्स. तो बच्चों यहां पे दिको प्लांट एंड फ्लेश इटिंग अनिमल्स में कौन से अनिमल्स आरे हैं? लायन, टाइगर्स, लेपर्ड एंड क्रोकोडाइल्स. यह दूसरे जानवर को मारते हैं और उनका फ्लेश खाते हैं, मांस खाते हैं. सॉम अनिमल्स लाइक बीर, डॉग, गैट एंड राट इट प्लांट आस वेल आस अदर आनिमल्स तो बच्चों यहाँ पे कुछ ऐसे भी आनिमल्स बताएगा हैं जो प्लांट भी खाते हैं और दूसरे आनिमल्स के मांस भी खाते हैं. तो उनमें कौन-कौन से अनिमल्स हैं? बियर, डॉग, कैट, रैट, यह सारे जो आनिमल्स हैं यह बफैलो और गोट गीव उस मिल्क तो यहां पे हम सीखेंगे कि एनिमल्स का यूज क्या होता है काउ बफैलो और गोट ये एनिमल हमें दूद देते हैं बुलक्स और ऑग्जें और यूज तो प्लॉद फिल्स बाय दफार्मर बुलक्स बुलक्स मींस बैल बैलों का उपयोग करके किसान जो होते हैं अपने खेत में खेती करते हैं Horses and Bullocks draw cards and carriages, घोड़े और बैल गाड़ी खीचने का काम करते हैं Elephants, Camels, Donkeys and Mules carry loads, हाथी, घोड़े, गधे, खचर ये सारे animals बोज़्ध होने का काम करते हैं Birds like the hen and the duck give us eggs, मुर्गी और बतक से हमें अंडे मिलते हैं We get honey from honeybees, और शहद हमें किसे मिलता है, मदु मक्कियों से हमें शहद मिलता है We get silk from silkworms, they feed on mulberry leaves, हमें silk यानि रेशम, रेशम के कीडों से मिलता है वे शहतूत के पत्तियों पर अपना भोजन प्राप्त करते हैं The sheep give us wool, भेड से हमें उन मिलता है, woolen clothes are made out of wool सड्डियों के लिए जो उनी कपड़े हम यूज करते हैं वो इसी उन से बनाये जाते हैं Goats, sheep, hens and turkey are reared for their meat क्री, भेड, मुर्गी और तर्की को उनके मान्स के लिए ही पाला जाता है Reared means होता है पालना Certain varieties of fish are eaten as food मचली की कुछ किसमें भोजन की रूप में खाई जाती है Dogs have a strong sense of smell कुट्टों में सूंगने की तीवर ख्रमता होती है They help the police to find criminals, drugs and explosives वे अपराधियों, drugs और विस्पोटक दूरने में पुलिस की मदद करते हैं Dogs also guard the house कुट्टे घर की रखवाली भी करते हैं Leather is made out of the skin of dead animals to make various articles like bags, jackets, shoes and belts यहाँ पर बताया गया है कि हम जो leather के सामान यूज़ करते हैं जैसे bags, jacket, shoes और belt वो leather से बनाया जाता है और leather हमें मरे हुए जानवरों के तवचा से प्राप्त होता है Animals that are tamed and kept at home are called pets They give us joy and fun Some of the common pets are dog, cat, rabbit and fish जिन जानवर को हम पालतू बना कर अपने घर में रखते हैं उन्हें हम पालतू जानवर कहते हैं वो हमें खुशी और मस्ती देते हैं कुछ आम पालतू जानवरों के नाम है dog, cat, rabbit and fish We should take care of our pets and be kind to them हमें अपने पालतू जानवरों की देखभाल करनी चाहिए और उनकी प्रती हमें दयालू होना चाहिए Remember First point, animals that are useful to us are called domestic animals Second point, animals that live in the forest are called wild animals Third point, animals that are tamed and kept at home are called pets Fourth point, animals are useful to us in many ways Fifth point, wildlife has to be protected and preserved for the future तो बच्चों यहाँ पे हमारा यह lesson खतम होता है अब हम इसका exercise देखेंगे Question number one, answer the following First one, how are the following useful to us? यहाँ पे कुछ animals के name दिये हुए हैं वो हमारे लिए किस तरह उपयोगी हैं वो हमें लिखना है Hence, hence give us meat and eggs Honeybees, honeybees give us honey Second question, name any two common birds that you see daily यहाँ में ऐसे birds के name लिखने हैं जो हम अक्सर देखते हैं A. Crow B. Pigeon How are dogs helpful to the police? Dogs help the police to find criminals, drugs and explosives Fill in the blanks Dash and dash are plant-eating animals तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे? Elephant, giraffe Elephant, giraffe are plant-eating animals Second question, the tiger and the zebra have stripes on their body तो बच्चों यहाँ पे क्या लिखेंगे हम? Dash में zebra Third question, the dash is the largest land animal The elephant is the largest land animal Cross the odd one out तो बच्चों इसमें जो match नहीं होता है category से उसे हमें cut करना है, cross करना है First, mule, donkey, cat, camel Mule, donkey और camel जो है वो बोज़्ट होने के काम आते हैं यहाँ पे दिखो cat जो है वो pet animal है तो उसे हम cross करेंगे Second, tiger, lion, leopard, giraffe Tiger, lion, leopard जो है यह flesh eating animal है Giraffe, plant eating animal है तो हम giraffe को cross करेंगे Third question, fish, whale, turtle, rabbit Fish, whale, turtle जो है वो water animal है Rabbit, land animal है तो हम rabbit को cross करेंगे Fourth, crow, giraffe, jackal, elephant Giraffe, jackal, elephant यह animals है और crow, bird है तो हम crow को cut करेंगे Fifth one, cow, bullock, sheep, tiger Cow, bullock, sheep, domestic animals है Tiger, wild animal है तो यहाँ पे हम tiger को cross करेंगे तो बच्चों यहाँ पे हमारा यह lesson पूरी तरह से complete हो चुका है Thank you